हलो फ्रेंड्स मेरा नम अर्षना है और आज मैं आज मैं होट एंड सोड सूप की रैस्पी लेकर आई हूं इसको बनाना बहुत ही सरल है और कुछ इंग्रेडियंट्स से बन जाता है तो अभी मैंने कुछ वेजटेवल्स को इकठा किया है जिसको हमें पकाने के लिए चड़ को बारी वारी काट लिया है उसके बाद मैंने लिया है शिम्ला मिर्च दो से तीन चमच करीब होगा यानि कि आपको आधा शिम्ला मिर्च लेना है थोड़ा सा गाजर ले लेना है गाजर को बारी वारी काटना है प्यास लेना है उसके बाद मैंने यहां पे थोड़ा सब द ऐसे पहले हम इनको पकने के लिए चढ़ाएंगे उसके बाद बचे हुए इंक्रेडियन्स लो निकठा करेंगे तो सबसे पहले हमें पैन को गरम करना है फैन गरम हो चुका है अग इसमें डालेंगे निसमूंब कछना बटर है मैं ममाम, सबसे वहले कॉमझे सब्दी ओखरा सब्दी? सबसे पहले हम लासन को डालेंगे और हल्का साय से खला जहेगे जैसे हल्का सब पक जाएगा उसके और हडी मिर्च और फ्याळ दालेंगे और इन दोनों को एक बाड चला दे उसके बाड डालें प्यास बिल्स को भी 30 सेकंड पर बखाएंगे विल्स भी हल्का पख चुगा है अब हम डालेंगे इसमें शिम्ला मिर्च शिम्ला मिर्च के बार डाल दें गाजर और बंद गोधी गाजर और बंद गोधी प्रीसाद डाल दें और अच्छी तरह से मुला दें रख शूप आपको रीफाइंड ओयल या सरसो तेल भी बना सकते हैं लेकिं बटर का जुप के बार होता है वह बहुत स्वादिश्ट बहुत हुदा होता है इसलिए हम बटर का इस्तेमाल करते हैं लेकिन अगर आप चाहें तो सर्सो तेल या रीफाइंड ओल दे सिंगी इस्त पानी डालने के बाद अच्छी तरह से मिला दे और उसके उपर एक धकन चड़ा दे एक उबाल आने तक इंदिजार करें यानि की एक बार इसको उबलने दे बचे हुए इंग्रेडियंस मैंने यहां पड़ी कठा कर लिया है दो चमच लिया है सोया सॉस एक चमच विनेगर दो चमच कॉरण फ्लोर एक चमच चीनी का पाड़र और दो चमच ग्रिंग चीनी सॉस और काली मिर्च रडा धनिया और कुछ चीजे और डालना है तो सबसे पहले हम इन चीजों को इसमें डालेंगे सब़्या उबलने लगी है अब हम इसमें डाल देंगे प्याज, पत्त वह स्टार्ट डालना जरूरी होता है तो इसको मैं नहीं घूल लिया है अब इसमें जी तरह से बिला लमत तो मैंने पहले इसमें डाल दिया है तो अब हम इसको एक बहुता देते हैं उसके बाद सब्सक्राइब इसमें सोया सॉस एंड चिली सॉस माम सोया सॉस कितना डालना जरूरी होता हैं पांच बॉल आप सूप बना रहे हैं तो उसमें 2-3 चमच डाल से माम एक बर क्या हो था? मैं सोया सूस डाल रही थी और उसमें विस्टूप में बहुत जादा डल गया था तो उसका फ्लेवर बिल्कुल खराब हो गया था जब मैं टीन एजमें सूप बना रही थी तो वीनेगर बहुत जादा डल गया था मैं बॉडल से ही ऐसे डाल रही थी और वो छे-साथ चमच करीब डल गया था कुलाद दालने के बार डाल देंगे वी लेगर और उसके बार हम डालेंगे चिली सॉस चीली सॉस मैंने यहांपर walking यहां पर डू टूर्च लिया ऐं ग्रीन चीली सॉस और दालने के बार ची तरह से मिला देंगे उसके बार हम मीठा करने के लिए ह Tut & 끼ह या हर्ग हो SUB हमारा लगहत novel हो चुगा है एक बार मैं इस से चड़ कर लेती हूं नमस्थ अर हो टोड़ा पंड को चाना को च्झ कर लेंगेा पना और इसके बार यालेगे हडा धनियाया के जगा में आप पीदीना का पौदर भी डाल सकते हैं। रिपास हो और प्लिफन के लिए इस दिमाग चाब किया जासे हैं। सूप बनकर तयार हो चुका है अब तुम सर्फ करते हैं उपर से काली मिर्ट छीड़ा कर सर्फ करें इस तरह से होट अपने घर पे बढ़ाएं अपने वच्चों अपने फैमिली के साथ इंच्वाइब कीजिए अगर मेरी एरेस्पी अच्छी लगे तो उसे लाइक कीजिए लाइस्ट रस्पी के लिए चैनल को सुस्क्राब करें थैंक्यू सुमुच